साथियों, दाखिल खारिज से जुड़ी कोई भी समस्या होगी आज आपकी तो इस वीडियो में 100 परसेंट आपकी हल करके देंगे। तो साथियों किन किन पॉइंट पर बात करेंगे वो आप समझ लीजिए, ठीक है ना। हम पहले बात करेंगे कि ज़मीन का दाखिल खारिज क्यों ज़रूरी है। ये देखिए लिखा है, दाखिल खारिज क्यों ज़रूरी है और दाखिल खारिज न करवाने पर क्या आपको या आपके पुत्र पुत्रियों को भविष्य में उत्तराधिकारियों को परेशानी होगी, और जिसके नाम दाखिल खारिज वही मालिक, ठीक है। और अन्य भी मान लीजिए समय को लेकर कितने दिनों के अंदर करवा लेना चाहिए, ठीक है, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। अब ज़मीन का दाखिल खारिज क्यों ज़रूरी है इसके सबसे पहले चर्चा करेंगे क्यों ज़रूरी है, और उससे पहले आपको बता दें कि दाखिल खारिज होता क्या है। तो देखिए साथियों, ये मान लीजिए ये है खतौनी, ठीक है ना, ये खतौनी जो है ये राजस्व रिकॉर्ड होता है, ठीक है ना, ये है मान लीजिए खतौनी, ठीक है। अब मान लीजिए आपकी ज़मीन है ए, ठीक है, और गाटा संख्या ज़मीन नंबर 20, ठीक है ना, 20 ज़मीन नंबर है ये आपका। अब मान लीजिए ए आपका नाम है, आपने बेच दी किसी बी व्यक्ति को, ठीक है। तो अब जो है बी, बी ने रजिस्ट्री करवा ली, बी जो है मालिक बन गया, ठीक है, रजिस्ट्री करा ली, मालिक बन गया, कब्जा ले लिया, मालिक बन गया रजिस्ट्री के बाद। लेकिन अब एक प्रोसेस बचा है बी के लिए, एक काम और बाकी है कि बी तहसीलदार कोर्ट में जो है आवेदन दे, ठीक है, तहसील में कि महोदय ए वाली जब गाटा संख्या 20 जो है मैंने ए से खरीद लिया है, अब ये ज़मीन मेरे नाम दाखिल खारिज कर दी जाए। तो तहसील वाले क्या करेंगे, यहाँ पे आदेश देंगे, इस कॉलम में लिखेंगे कि ए की गाटा संख्या बी, विक्रेता ए गाटा संख्या बी 20 जो है वो बी को बेच दिया गया है, आज से ज़मीन का मालिक कौन है, बी, ठीक है, और ए का नाम कर दिया जाएगा, यहाँ से हटा दिया जाएगा, यानी कि बी का नाम दाखिल हो गया यहाँ पे और ए का नाम हटा दिया गया। तो इसे कहते हैं दाखिल खारिज की प्रक्रिया, जो कि बेहद जरूरी है। साथियों, अब हम आपको बताएंगे ये कितने समय तक आपको करवा लेना चाहिए, वरना आपको परेशानी होगी, नहीं करवा पाओगे या ज़मीन फ्रॉड हो जाएगा। कितने दिन तक करवा लेना चाहिए, हालांकि ये पॉइंट ऐड नहीं किया, फिर भी मैं आपको बता दूं, ठीक है। एक चीज़ मैं आपको और ऐड कर दूं कि साथियों, यदि आप कोई भी सलाह लेना चाहते हैं कानूनी, ले सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और वहाँ पे फीस पे फीस भी थोड़ी आपको देनी पड़ेगी, उसके बाद आप हमसे सलाह ले सकते हैं, ठीक है। तो सलाह ले सकते हैं, सुविधा हमने उपलब्ध कर रखी है, जो भी लोग कोई आपका डाउट संबंधी क्वेश्चन हो तो ले सकते हैं हमसे, ठीक है। तो समय क्या है दाखिल खारिज का, ठीक है ना, एक मिनट रुकिएगा आप, थोड़ा चल नहीं रहा है।
दाखिल खारिज समय सीमा, ठीक है ना, समय सीमा क्या है, इसका समय क्या है। तो देखिए इसका समय जल्दी से जल्दी, यदि आप कितनी भी जल्दी करवाना चाह रहे हैं तो कम से कम मान के चलिए आप कितनी भी जल्दी करेंगे तो यहाँ पे लगेगा तीस दिन का समय, ठीक है ना, तीस दिन, तीस दिन बाद आप करवा सकते हैं, ठीक है, खतौनी आपके नाम निकलने लगेगी, ठीक है। अब अधिक से अधिक भाई लापरवाही कर रहे हैं तो कितने दिनों कर, कितने दिनों तक करवा सकते हैं, तो देखिए इसका समय होता है तीन महीने, ठीक है। और हाँ, अगर मान लीजिए डिले होते हैं तो आप एक दो साल तक भी करवा सकते हैं, ठीक है, एक दो साल तक भी करवा सकते हैं। यानी कि कुल मिला के हमारा कहना है कि दाखिल खारिज आप एक साल में हर हाल में करवा लीजिए। यदि नहीं होता है फिर भी कोई दिक्कत नहीं, आप मुझसे सलाह ले सकते हैं, उसका प्रोविज़न अलग है, बाद में भी आप दाखिल खारिज करवा सकते हैं, लेकिन उसका प्रोसेस साथियों बहुत बड़ा है, इसलिए कोशिश करिए कि एक साल में आप करवा लीजिए। बाकी दाखिल खारिज नहीं हुआ है तो आप कोई दिक्कत नहीं हो जाएगा, ठीक है जी। अब साथियों बात करेंगे कि दाखिल खारिज न होने पर क्या होगा, क्या परेशानी आपको होगी। तो देखिए परेशानी ये होगी, जैसे मान लीजिए ये है खतौनी, ठीक है ना, ए के नाम अभी भी ज़मीन है, ठीक है, बी आपने खरीदा था, गाटा संख्या बीस है। अब बी ने भाई रजिस्ट्री तो ले ली, मालिक बन गया कानूनी तौर तौर तरीके से, ठीक है, मालिक बन गया, ठीक है, कब्जा भी बी का है, ठीक है, लेकिन बी ने अभी दाखिल खारिज नहीं करवाया, तो परेशानी ये आएगी, ये खतौनी निकलवा के ये ए जा सकता है किसी सी व्यक्ति से या डी व्यक्ति से और कहेगा ये ज़मीन खरीद लो। जब ये लोग देखेंगे वाह खतौनी में तो ए का नाम है, ठीक है, तो ये लोग इससे खरीद लेंगे, इससे रजिस्ट्री ले लेंगे, फिर ये लोग आपसे लड़ने जाएंगे, आप कहोगे भाई मैंने पहले ली, ये कहेगी मैंने बाद में ली, तो झंझट होगा। तो इसलिए आप जो है दाखिल खारिज तुरंत करवाएं साथियों, क्योंकि जब ए का नाम कट जाएगा यहाँ से तो ए इस ज़मीन की बिक्री नहीं कर पाएगा, ठीक है, ठीक है ना, इसकी जो है इलीगल बिक्री नहीं हो पाएगी, ठीक है, और ए जो है वो कोई लोन नहीं ले सकता इस पर, ठीक है ना। और मान लीजिए जैसे मान लीजिए बी है, अब बी मान लीजिए चाहता है मेड़बंदी, ठीक है ना, मेड़बंदी, ठीक है, तो बी मेड़बंदी नहीं करा पाएगा क्योंकि खतौनी में बी का नाम नहीं है, ए का है, ठीक है, बी बंटवारा भी नहीं कर, करवा पाएगा, ठीक है ना। तो इससे कई परेशानियां होती हैं अगर आप दाखिल खारिज नहीं करवाते। देखिए कई परेशानी जैसे मान लीजिए लोन है, लोन नहीं करवा सकते, मेड़बंदी है, मेड़बंदी नहीं करवा सकते, बेचने में हो सकता है आपको दिक्कत आए, ठीक है। तो ये सारी समस्याएं साथियों, कई समस्याएं जो हैं वो आती हैं। अब हम करेंगे लास्ट पॉइंट पे बात कि जिसके नाम जमीन दाखिल खारिज वही मालिक, क्या वही मालिक है? तो उत्तर होगा नहीं।
ठीक है, मैंने नेक्स्ट वीडियो में साथियों बताया है कि आप कोई भी ज़मीन खरीदिए तो आप खतौनी देखकर उस पर पूरी तरीके से भरोसा मत कीजिए, ठीक है। ज़रूरी नहीं कि खतौनी पूर्णतः सही हो, ठीक है। तो खतौनी देखकर आप ज़मीन मत खरीदिए, क्योंकि ज़रूरी नहीं है जैसे मान लीजिए ए का नाम खतौनी पे है तो ए मालिक हो, वास्तविकता में मालिक हो, ऐसा नहीं है साथियों, ठीक है। हो सकता है इसका मालिक बी हो, बी ने दाखिल खारिज न करवाया हो, ठीक है। तो खतौनी पे जिसका नाम है वो ही मालिक नहीं हो सकता है, ठीक है। तो इसलिए आप आगे से कोई भी ज़मीन खरीदते हैं तो ये देख के खरीदें कि जैसे मान लीजिए ए ने आपको दिखाया खतौनी, ए ने आपको खतौनी दिखाई कि लीजिए श्रीमान जी ये गाटा संख्या बीस मेरा है, तो आपने देखा भाई ए के नाम ज़मीन है, गाटा संख्या बीस नाम है, ठीक है, आपने देख लिया, ठीक है। तो उससे कई फ्रॉड हो सकते हैं, तो आपको रजिस्ट्री चेक करनी चाहिए, ठीक है ना। रजिस्ट्री जो है वो चेक करना चाहिए कि गाटा संख्या बीस की ए ने रजिस्ट्री तो नहीं करवा दी है पहले कभी, ठीक है ना, फर्जी रजिस्ट्री, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको देखनी होंगी, तभी साथियों आप ज़मीन खरीदिए। और कोई भी संबंधी आपका डाउट है, कोई भी कुछ है तो आप जो है कांटेक्ट कर सकते हैं। अब एक प्रश्न मैं आपको और बता दूं कि जैसे मान लीजिए दाखिल खारिज जो है उसके फ़ायदे क्या-क्या होते हैं, ठीक है ना, दाखिल खारिज के, ठीक है, दाखिल खारिज, दाखिल खारिज के फ़ायदे क्या है, मेड़बंदी करा सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपका कब्जे पर मौके पर कम खेत है तो आप मेड़बंदी करा सकते हैं, लोन ले सकते हैं केसीसी, ठीक है, बंटवारा करा सकते हैं, ठीक है ना जी, बंटवारा भी आप करा सकते हैं। ये सारी चीज़ें आप करवा सकते हैं और ऑनलाइन जो है वो आपका सारा डाटा मिलेगा। और देखिए भविष्य में जैसे मान लीजिए आपकी मृत्यु हो जाती है तो ये ज़मीन जो है वो आपके नाम आ जाएगी, ठीक है ना। ज़मीन जो है, जो भी ज़मीन है वो आपके पुत्र, पुत्र हैं, ठीक है ना, पुत्री है, तो इन सब के नाम आ जाएगी। या मान लीजिए विधवा है, ठीक है ना, तो इनके सभी के नाम आ जाएगी। इसलिए अभी आपको दाखिल खारिज साथियों करवा लेना चाहिए, दाखिल खारिज बहुत मैंडेटरी है, ठीक है जी। और कोई भी क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं। धन्यवाद साथियों।